How to fix OnePlus Nord N100 clone app not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, अगर आपने ऐप को क्लोन किया है और क्लोन करने के बाद आपका जो ऐप है काम नहीं कर रहा है, तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों, जो भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो कीजिए, आपका Problem Solved हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होते हैं, मेन ऐप्स में बग होते हैं, तो वो बग के वजह से आपका प्रॉब्लम यहाँ पे आ जाते हैं। ठीक है, और जो क्लोन करते हैं आप एप्लीकेशन, तो वो काम नहीं करते हैं। तो कैसे कैसे करके आपको Problem Solved करना है, आइए मैं आपको इस वीडियो पे बता देता हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप सबसे पहले तो यहाँ पर क्या कीजिएगा, आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखिए। ठीक है, रिस्टार्ट कीजिए। उसके बाद जाइए अपने सेटिंग, अपने प्ले स्टोर में, और प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों जो भी ऐप आपने क्लोन किया है, मान लीजिए आपने व्हाट्सएप को क्लोन किया है, मैंने व्हाट्सएप क्लोन कर रखा है। ठीक है, मान लीजिए आपने व्हाट्सएप को क्लोन किया है, तो जाके सबसे पहले उसके मेन एप्लीकेशन को अपडेट करना होगा। उसके बाद चेक करके देख सकते हैं कि Problem Solved हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है, अगर Problem Solved हो जाता है तो ठीक है, अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो जाइए सेटिंग पर, स्क्रॉल डाउन कीजिए, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पे जाइए और उसके बाद क्लिक कीजिए सी ऑल ऐप्स पर। एंड then दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च करना है आपका क्लोन एप्लीकेशन। ठीक है, इस तरीके का रहेगा आपका क्लोन एप्लीकेशन, साइड में लोगो बना रहेगा डुअल का। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, स्टोरेज में जाके क्लियर डेटा पे क्लिक करके ओके कर दीजिए। जब डेटा क्लियर होगा दोबारा से चेक करके देख लीजिए, रीलॉगिन वगैरह कीजिए। ठीक है, Problem Solved हो चुका होगा। तो इस तरीके से आप clone app not working problem solve कर सकते हैं। बाई एनी चांस अगर आपका क्लोन ऐप अभी भी काम नहीं करते तो उस ऐप को अनइंस्टॉल कर दीजिए। ठीक है, उस ऐप को आप यहाँ पे प्रेस एंड होल्ड करके अनइंस्टॉल बटन पे क्लिक करके ओके करके अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो क्लोन को यहाँ पे जो है अनइंस्टॉल करें। उसके बाद जाइए दोस्तों अपने डिवाइस के डिफ़ॉल्ट सेटिंग के अंदर पे, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जब अनइंस्टॉल करोगे तो ऐप जो है वो रिमूव हो जाएगा फ़ोन से। तो आपको जाना है सेटिंग, स्क्रॉल डाउन करके आना है यूटिलिटीज़ पर और जाना है पैरेलल ऐप्स, यहाँ पे जाके ऐप को क्लोन कर देना है, ठीक है। और उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और दोस्तों साथ ही साथ अगर आपका मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो सिस्टम पर जाके सॉफ्टवेयर को भी अपडेट ज़रूर से कर देना, क्योंकि दोस्तों अगर आपका सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं रहेगा तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो सॉफ्टवेयर को अपडेट करें एंड then solve हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.